नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Natures Gardening में। और आपने थंबनेल देख ही लिया है, आज मैं fern plant के बारे में बात करूंगी। मैं आज इसकी सारी जानकारियाँ आपको दूंगी कि आप अपने fern plant को कैसे रख सकते हैं, आप उसे कैसे उसकी केयर कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक ज़रूर करिए और शेयर करिए। दोस्तों, fern plant की अगर हम बात करें तो fern एक लस ग्रीनदार पौधा है, बहुत ही खूबसूरत यूनिक सा पौधा होता है fern का। और fern plant की बहुत सारी वैरायटियाँ भी आती हैं और आप इसको देख ही रहे हैं कैसी है। fern बोलने से ही इसका जो पौधा होता है देखने में ही ऐसे पूरा नीचे से ऐसे ऊपर से उठते हुए ऐसे गिरती है नीचे, इस तरीके से इसका पौधा रहता है। और जो पॉट रहता है उसको पूरा भर देता है ये fern plant. और इसकी जो पत्तियां हैं बहुत ही खूबसूरत सी होती हैं, जो आप देख ही पा रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं fern की सनलाइट की। fern plant को डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल पसंद नहीं है, आप इसे इनडायरेक्ट सनलाइट में रखिए, जहाँ छाया आए, थोड़ी सी धूप मिले। डायरेक्ट सनलाइट में रखने से जो इसका पौधा है ख़राब हो जाता है और पत्तियाँ भी सूखने लग जाती हैं। तो आप कोशिश करिए इसको आप अगर आप रख रहे हैं तो छायादार जगह पे रखें। और इस प्लांट को आप इंडोर भी रख सकते हैं और जहाँ इसको हल्की धूप भी मिले ऐसी जगह पे आप इसका रखने का जगह चुनाव भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हो गई सनलाइट की बात, अभी हम बात कर लेते हैं मिट्टी की। दोस्तों, मिट्टी इसकी ऐसे बनाइए कि खाद की मिट्टी की ज़रूरत इसको बार-बार नहीं पड़नी चाहिए। मिट्टी इसकी आप एकदम वेल ड्रेन बनाइए, मॉइस्चर रहित। इसको सूखा रहना पसंद नहीं है, हल्की मॉइस्चर मिट्टी इसको पसंद है, एकदम चिपचिपी गीली मिट्टी भी पसंद नहीं है। तो आप इसे मिट्टी बनाएं तो मॉइस्चर रहित मिट्टी बनाएं और बहुत अच्छे से ये सरवाइव करेगी उस मिट्टी में। अब बात कर लेते हैं खाद की। तो अगर आप खाद की बात करें तो इसको उतना खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप साल, दो साल, तीन साल में भी एक बार इसको खाद दे सकते हैं। इसीलिए बोलते हैं कि जब आप इसकी मिट्टी तैयार करें तो उसी में ही आप उसकी मिट्टी फिफ्टी परसेंट मिट्टी ले, तीस परसेंट कोकोपीट, दस परसेंट वर्मी कंपोस्ट और काऊ डंग मिलाकर इसकी मिट्टी तैयार कर दें। तो ये क्या है, उसी में ही अच्छे से ग्रोथ होती है। और इसकी प्रोपोगेशन की बात करें तो इसकी ना फूल होती है ना बीज होते हैं, तो इसको इससे तो उगाया नहीं जा सकता। इसलिए क्या होता है, इसकी जो नीचे से जो ज-, ब्रांच निकलती है नई नई, उसकी एक टहनी को भी अगर आप तोड़ के नीचे से अगर आप लगाते हैं तो वो लग जाती है। तो आप कोशिश करिए अगर इसको आपको लगाना है तो नीचे से एक ब्रांच निकाल कर आप उसको लगा दीजिए, आसानी से वो लग जाती है।
तो दोस्तों ये बहुत ही जल्दी ग्रो होने वाला पौधा नहीं है। ठंडी के मौसम में ये बहुत अच्छा ग्रोथ करता है। अभी जो मौसम चल रहा है, अभी इसका जो ग्रोथ है बहुत फास्ट होगा और बहुत अच्छे से ये चलेगा। गर्मी के मौसम में बहुत दिक्कत होता है, थोड़ा सा इसको जो हवाएँ, गर्म हवाएँ चलती हैं उससे बचानी पड़ती है गर्मियों में। सर्दियाँ इसकी फेवरेट सीज़न है, बहुत अच्छे से ये ग्रो करता है। और अभी इसको आप लगाने का सोच रहे हैं तो आप इसको ब्रांच से अलग करके लगा सकते हैं। खाद का मैंने आपको बताया कि इसको दो से तीन साल में एक बार आप इसको खाद दे सकते हैं। वैसे इसको खाद की ज़रूरत नहीं पड़ती है उतनी। जब आप इसकी मिट्टी तैयार करें उसी में ही सब चीज़ आप जो कंपोस्ट है डालकर उसकी मिट्टी तैयार करें। दोस्तों अगर पॉट की बात करूँ तो मैंने तो इसे अभी छोटे से पॉट में लगाया हुआ है, लेकिन आप अगर लगाएँ तो बारह इंच पॉट लेकर उसी में इसको लगाएँ, ताकि जो पौधा है जो ग्रो होता है तो क्या है पूरा पॉट को भर देता है। तो आप इस तरीके से पॉट का चुनाव करें जो चौड़ाई में हो और बारह इंच का पॉट हो, आप वैसे ही पॉट का चुनाव करें। मेरा जो पौधा है अभी छोटा है और मैंने इसको एक ब्रांच से ही निकाल कर लगाया हुआ था, तो अभी मेरा पौधा बहुत अच्छा हो गया है, हेल्दी भी है, आप देख ही पा रहे हैं। तो मैंने इसे आप लोगों के साथ शेयर किया कि चलिए आप लोग को बता दूँ कि बहुत ईज़िली इसको आप ग्रो कर सकते हैं कि ब्रांच से अलग करके बारिश के मौसम में और ये सर्दी के मौसम में आप इसको आप प्रपोगेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आप लगाने का टेक्निक जो है बहुत ही अच्छा है और आप इसको कोशिश करिए लगाने की। और मिट्टी का भी हो गया और इंडोर आप इसको रखिए, बहुत ही खूबसूरत सा लगता है। आप इसे हमेशा आप अपने घर में रख सकते हैं और बहुत अच्छा ये पौधा लगता है, बहुत ही खूबसूरत। जब बहुत घना हो जाता है, जब भर जाता है जब पॉट, तो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो मुझे ये पौधा बहुत पसंद है, fern plant. आप भी इसे लाइए और अपने घर में रखिए और बहुत ही अच्छा चलेगा और उतनी मुश्किलों का ज़रूरत नहीं, सामना करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे मुझे लग रहा था स्टार्टिंग में कि अरे ये पौधा लगेगा कि नहीं लगेगा, लेकिन अभी जो ठंडी का मौसम है उसमें मैं देख रही हूँ कि इसका जो पौधा है बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है और बहुत अच्छे से चल रहा है। तो बिल्कुल आप इस पौधे को लाइए और रखिए। और अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो प्लीज़ कमेंट करिए।